तिमस्कार आप देख रहे हैं उत्राखन प्राइम और मैं हूँ आपके साथ आयुशी नेगी और बुलिटिन के शुर्बात बड़ी खबर के साथ करेंगे दहरादून स्मार्ट सिटी के कामों को लेकार त्रवेंदर सिंग्रावत का बयान साबनी आया है स्मार्ट सिटी निर्मान कामों की प्रगती को त्रवेंदर सिंग्रावत ने निराश्वा जनक बताया है पहले स्मार्ट सिटी का काम बहुत अच्छे से चल रहा था और बार बार स्मार्ट सिटी के CEO बदलना ठीक नहीं है त्रवेंदर सिंग्रावत का ये बयान साबनी आया ह देहरदून में Smart City Project का काम चल रहा है और इसे लेकर पूर्वसीम त्रवेंगर सिंग्रावत ने अपना बयान दिया है उनका कहना है कि पहले Smart City का काम अच्छे से चल रहा था लेकिन अब जिस प्रगती से काम चल रहा है वो काफी निराश्टा चनग है सो में से 99 नंबर ये दिहरणून इस्मार्चिती नूरो सिती का थ schne और इस्मार्चिती के कामी से लगभग तीन साल में तीन साल में ये 99 अस्थान से नवे अस्थान पोलती देश में बहुत बहतर काम चल रहा था और जो उस राउंड का जो चेन था उसमें नमबर एक पे दिहरदूं का काम चल ला था ये तुर भाग्यपोन है कि जो आज जिस तरह के आवाजें उठ रही हैं जिस तरह का तिख रह वास्तम में वो इसमार्स्टी की जो परिकल्कना थी उसे सिन्ता का विश्या है इस्मार्स्टी के लिए जो इसके सी ो हैं वह बद्रे निय जाना चाहिए है अबजन बहुत अबंकि अपने से पहले वाले को दोस देता है कुई भी आपी वी तहाय eh, हम यहां हमसें गलती वी! कोई भीए वि्भी बंधा इतना साहत ने देख़ा पा रहा है कोई शोई पिस्विकार कर सब्सक्रा कर सके हमसे हम धरुटी हो रही है सब दूसर्य को पर थुटियां डाल रहे है और दर आईपुर से विधाय कुमेश शर्मा काउ का भी कहना है कि स्मार्ट सिटी के काम काफी धीमी रफ्तार से चल रहे हैं जिससे आम लोगों को परिशानी हो रही है जब यह लागू हुआ था तो कुछ हम मेरे दुवारा ऐसे सुजाओ दिये गए जो बैवारिक थे जो जमीनी अस्तर पर उनको मानते तो निश्चित रूप से जनता का पैसे से जनता को लाब मिलता अब तो यह है कि जो काम इस समय हो रहे हैं हम उनसे बच नहीं सकते अपनी जिम्यवारियों से क्योंकि जब जब भी बैठक होई होगी जो जनप्रतिनी दीद ने उसमें भाग लिया तो वो अब आज की तारिक में कैसे कह सकते हैं कि यह काम गलत हुए मैं तो इसलिए कह सकता हूं कि मेरा तो उसके बाद उस किसी भी बैठक में ना तो मुझे बुलाया गया ना उसमें रखा गया और स्मार्ट सिटी को लेकर धर्मपूर से विधायक विनोट चमोली का बयान स्मार्ट सिटी को लेकर विनोट चमोली ने भी नाराज़गी जताई है तो जिस तरीके से धरदुन स्मार्ट सिटी का काम चल रहा है उसे लेकर विनोट चम सबसे पहले मेरी परात्मिक्ता थी वह थी वहां जो इस्ट्रेक्शर्स खड़ें जो बिल्डिंग्स कड़ी हैं मैंने कह था कि इसको एक कॉलनर पर लाका हाई-राइज बिल्डिंग बना के सब उसमें सिफ्ट कर दिया क्योंकि हमारा सहर का लंग्स हैं वेसिकल ले तो इसको आज मैं देख रहा हूं कि बिल्डिंग्स कम करने के बज़े और जदा हो गई हैं इसी तरीके से उन्हों ने पूरी विवस्ता को द्वस्त कर दियाँ, कॉंग्रेस के दौरा बनाएगे, जितने भी संस्थान थे, उनको चौपट करने की नियत से करा उन्होंने, लेकिन उस से देश चौपट हो रहा है, पुरी विवस्ता खराब है आज के देथ में कोई किसी की सुनने को दहीं है सरकार में कोई आपस में कॉडिनेशन नहीं दिखता है नहीं प्रशाषन में कोडिनेशन दिखता है बहुत बुरे हाला दिस राज्ज के समय हो गया ऐसा लगता है कि कोई शाचन चलिए नहीं रहा है। वास्तब में स्मार्ट सिती में कोई काम नहीं है। देरादुन का जो असली स्वरूप था उसको भी बिगाड़ने का काम इस सरकार ने किया है। तो तरवेंदर सिंग रावत के बयान के बाद अब कॉंग्रेस भी सरकार पर हमलावर हो गई है। का कहना है कि ना तो तरवेंदर सिंग रावत के कारकाल में और ना ही तीरत सिंग रावत और ना ही पुषकर सिंग धामी के कारकाल में कोई काम हुआ है। का कि मैं और यद्न वेख रावत कि या तो तो कि हम भी एक चीजए की कुढ़ना पर है। तो करते ही हैं सभी लोग मिलकर के किसी भी राज्ये की राज़दानी हो खूबसुरत होनी चाहिए और देरदून तो बिल्कुल नहीं है और स्मार्ट सिटी का जब प्रजेक्ट यहां प्रदान मंतरी ने दिया था उस समय त्रिवेन सिंगरावत मुख्यमंतरी थे और उनके क खूशकर्दामी एक साल से मुख्यमंतरी हैं तो अगर स्मार्ट शिटी के काम नहीं चलना है यह तो एक असली चीज है लेकिन यह जो तर्वेन सिंगरावत के बयान से जो एक नई पटकता तयार हो रही है स्मार्ट शिटी के नाम सी यह बार्जैनता पार्टी के भीतर जो क्लaka के पुरा हो रहा है कोई काकज्गों में पूरा हो रहा है कोई काम से खुदाई कौन है अब त्रिवेन सिंग रावत काई कहना है कि जल्दी जल्दी स्मार्ट सिटी के सी यो बदल देने से यह सब हुआ लेकिन उनके कारेकाल में तो एक ही सी यो रहे आशी स्रीवास्तव उनके कारेकाल में भी एगर रिजल्ट पब्लीक के लिए नहीं आया वो के वर रैंक इसी स्मार्ट सिटी में अब तैनाती पाते हुए कई अपसर भारत सरकार से अवार्ड भी ले गए लेकिन पब्लीक को कोई रिवार्ड नहीं मिला कोई सुगमता के साथ यहां यात्रा करने का ट्रैफिक ठीक होने का या अच्छे से चलने का सड़के अच्छी होने का स्मार्ट सिटी के नाम पर खड़े कर दिये गए तो मुझे नहीं लगता है कि यह स्मार्ट सिटी से में बढ़ रहा है और एक पत्रकार होने के नाति जब भुसलेमार्ट सिटी का काम नहीं हूँ हुआ सडगे पहले ठीक थी अब और गटिया टाइप के सडगे हो गई है ब अगला रिव्यू आता है अगली रिव्यू बैठा काती है बिलकुल वही कमी खड़े होते हैं और यही बात यहाँ पर इस बात को इसकी दुरुगती के लिए जिम्मेदार है कि जो डर जो भय सिस्टम में होना चाहिए अभी आज स्मार्ट सिटी के ठेकेदारों को ब्लेक लि चलिए आगे बढ़ेंगे तो हरित्वार दौरे पर पहुंचे सीम पुषकर सिंधामी डिवाइन कॉलेज ओफ नर्सिंग एंड पैरमेडिकल साइंस का उधगाटन कारिक्रम केंड्रे मंट्री महिंदर नात पांडी भी इस कारिक्रम में मौजूद है यह तस्वीरे भी हरित्वार का दौरा है मुख्य मंट्री का और डिवाइन कॉलेज ओफ नर्सिंग एंड पैरमेडिकल साइंसेज का उधगाटन किया तस्वीरों में आप देख सकते हैं केंड्रे मंट्री और साती साथ बाबराम देब भी उनके साथ दौरान मौजूद रहे रमेश पोक्रि तो सीम पुषकर सिंग धामी ने एक बार फिर से करमचारियों को नसीहत दी है सीम ने कहा है कि करमचारी घड़ी देखकर काम करने की आदफ में सुधार लाए हम सब लोगों को पेल लेकर नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ना होगा इसका मलब बिगत की जो भाच्पा की सरकारें थी 2017 से 2022 तब इसमें क्या करमचारी उन्हें इनका काम नहीं किया कि आठ भी बज़ आएगा और नौ भी बज़ेगा तो भी हमको उतने ही मन से काम करना होगा जिटने मन से हम सबेरे दस बज़े आए हैं सीम पुषकर सिंग धामी की अधिकारियों और कर्मचारियों को ये अब तब की सबसे बड़ी नसीहत है सीम धामी का स्थाफ कहना है कि कर्मजारी घड़ी देखकर काम करने की आदत छोड़ दे इस नए उत्राखंड के संकल्प को आगे बढ़ाने के लिए जो हमारी एक मानसिक्ता है कि हमें आपचारिकता वस दस से लेकर पांच वजे तक आपिस जाना है उसके बाद काम खत्म इस प्रकार की संस्कृति को भी हमें बदलना होगा हम सब लोगों को पेल लेकर नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ना होगा कि अगर पांच की जगा साथ भी बज जाएगा आड़ भी बज जाएगा और नौ भी बजएगा तो भी हमको उतने ही मन से काम करना होगा जितने मन से हम सवेरे दस बजे आये हैं तब जाकर हम नए उत्राखन का संकल्प को पूरा कर पाएंगे प्रदेश की कमान सम्हालने के साथ भी पुशकर सिंग धामी खुद भी प्रदेश में ताबर तोर दौरे कर रहे हैं जाहिर है सिंग धामी नहीं चाहेंगे कि प्रदेश की विकास में करमचारियों की लापरवा की रोड़ा बने सिंग धामी ने ये साफ किया है कि आपचारिकता से हटकर तनमयता से अधिकारी और करमचारियों को काम करना होगा सियम धामी ने अधिकारी करमचारियों को नसीयत दी है कि सुबह 10 से शाम 5 का मोच छोड़ दें और राज्य हित में तनमयता के साथ काम करें सियम के इस बयान के बाद जाहिर है कि अधिकारी हो या करमचारी उन्हें अपनी कारेशेली बे बदलाब लाना होगा जिसके लिए शासन सर पर हलचल बढ़ गई है है जिए बहुत जरूरी है अगर हम लोगों को आधि अबाधी को सशक्त करना है तो साऽथ विभावों काम करना है इस पुलिस विभाग अकेले नहीं कर सकती एक इंटेग्रेटड अपरोच इसे में हम लोग और इस्यूस भी जोड़ Superior जैसे भीक्षा वृत्ति की समस्या है, यूमन ट्राफिकिंग की समस्या, आप में से भी बहुत लोगों ने इसको उठाया है। सीयम धामी अधिकारियों को नसीहत दे रहे हैं, लेकिन कॉंग्रिस को ये बात हजम नहीं हो रही, कॉंग्रिस तो इसमें भी कम या निकाल रही है। मगर अब सवाल इस बात का है, कि सीयम की नसीहत का क्या अधिकारियों और कर्मचारियों पर कोई असर होगा, क्या कर्मचारी अपनी आदत में सुधार लाएंगे, वैसे देखा जाए तो ड्यूती के दौरान ही कर्मचारी सही से काम नहीं करते, फिर अतरिक्त समय रुपने से लगता नहीं कि पहाड की लोगों का कुछ खला हो पाएगा, ऐसे में जो सीयम धामी ने राज्य के लिए संकल्प लिये हैं, उन संकल्पों को तभी पूरा किया जा सकता है, जब तमाम अधिकारी और कर्मचारियों की इसमें भागिदारी होगी, देखना होगा कि सीयम ध नेशनल पार्क से सटे मर्चवा इलाके में देर रात बाजार में बाग देखने को बला, बाजार में बाग की चहल कदमी से हरकम मच गया, बाग इस वक्त गंभीर हालत में था और दर के मारे लोगों ने ज़ौरान बाग पर गोली भी चलाए, इसके बाद बाग की मौत हो है, इस बाद की पुछती अभी तक नहीं है, इस बाद की पुछती अभी तक नहीं है, जिससे लोगों में अफरा तफ्री का महौल है, यह तस्वीरें कॉर्बिट से सटे मर्चुला इलाके की है, लोगों ने जैसे ही बाग को देखा, देह्शत मच गई, इस बीच बाग लोगों की तरफ बढ़ने लगा, एक फल के लिए तो लगा, कि यह बाग किसी की जान ही ले लेगा, वगर तभी बाग को आबादी वाले एलाके से भगाने के लिए कुछ लोगों ने फायरिंग भी कर दिए, एक के बाद एक दो फायर होते हैं, बाग डर जाता है, तो वहाँ से दूर चला जाता है, अब इस तस्मीर को देखिए, यह बाग एक जगे पर चिपा हुआ है, कुछ लोग कह रहे हैं कि बाग बीमार था, जिस वज़े से वो सही से चल भी नहीं पा रहा है, इस घटना के कुछ देर बाद ही बाग की मौत की ख़बर आती है, अब कॉर्बिट प्रशासन इस बाद की जाच कर रहा है कि बाग की मौत हुई कैसे, क्या उसे गोली लगी थी, या फिर बीमार होने की वज़े से मौत हुई, कॉर्बिट प्रशासन इसकी जाच कर रहा है, एबी पी गंगा के लिए राम नगर से दानिश कान की रिपोर्ट, राम नगर में कॉर्बिट नेशनल पार्क का धिकाला जोन आज से परेटकों के लिए खोल दिया कया है, धिकाला जोन पिछले 5 महीने से बन था, हर साल 15 जून को कॉर्बिट नेशनल पार्क धिकाला जोन परेटकों के लिए पूरी तरह से बन कर दिया जाता है और 5 महीने बाद 15 नॉबर को खुलता है कॉर्बेट पार्क में सबसे ज़्यादा परियटक दिकाला जोन आना पसंद करते हैं और जोन में कॉर्बेट नैशनल पार्क की बायो डाइवर्सिटी के साथ सबसे अधिक संख्या में बाग भी पाए जाते हैं जिने देखने देशी विदेशी परेटक पहुंचते हैं. और आज से राज़ा जी टाइगर रिजर्व को सैलारीों के लिए खोल दिया गया है. पार्क के गेट खुलते ही जंगल सफारी की शुरुवात हो गई है. अब सैलानी 15 जून तक जंगल सफारी का लुफ्त उठा सकेंगे. जो तस्वीरे आप देखेंगे, उस वक्त की तस्वीरे हैं जब राज़ा जी टाइगर रिजर्व को आज परेटकों के लिए खोल दिया गया. और बड़ी संख्या में जो परेटक हैं आज पहले दिन नजर आए राज़ा जी टाइगर रिजर्व खुलने पर और आज से जो वनेजीव है उनका दीदार कर पाएंगे परेटक. तस्वीरे भी आप देख रहे हैं परेटकों की बड़ी संख्या आज पहले दिन ही देखने को में दी साथी साथ जो स्कूली बच्चे थे वो भी इस मौके पर आए तो 15 जून तक राज़ा जी टाइगर रिजर्व परेटकों के लिए खुला रहेगा और जो बरनेचीव है उनका देदार जो परेटक है वो कर पाएंगे ना सर्फ विदेश से बलकि विदेश से भी जो परेटक है वो राज़ा जी टाइगर रिजर्व पहुंचते हैं तो 15 जून तक के लिए पार्के गेट खोल दिये गए हैं और आज से जो सफारी है उसकी भी शुरुवात हो गई है उत्राखन में नौकरियों का पिटारा खुलने वाला है क्योंकि उत्राखन चयन आयो के सचीव का दावा है कि वो किसी भी भरती के लिए परिक्षा कराने को तयार है हलक इंतजार अभी शासन के प्रस्ताव का है और ऐसे में अगर शासन प्रस्ताव भीशता है तो जाहिर है युवाओं के लिए रोजगार बहार तो है उत्राखंड में युवाओं के लिए नोकरियों का पिटारा खुलने वाला है पहाड पर रोजगार की बहार आने वाली है क्योंकि एक वार फिर उत्राखंड चैन आयोग तैयार है अब तक जो उत्राखंड अधिनस्त सेवा चैन आयोग धांधरी और फरजी वाडे का दाग झेल रहा था अब उस दाग को साफ करने की कावायद हो रही है उत्राखंड चैन आयोग के सक्यू सुरेंदर सिंग का दावा है कि सासन की ओर से एक्जाम कराने को लेकर कोई प्रस्ताव भेजा जाता है तो आयोग तैयार है आयोग ने अपनी ओर से एक प्रिकॉशन लिया कि इनका जो है थोड़ा सा देख लिया जाए कि कहीं इसमें भी कुछ ये विशियर तो नहीं हुए ये एक्जाम भी जो है कोई दूशी तो नहीं हुए है तो यही इसी को देखते हुए आयोग ने फिर एक उचस्तरीय कमेटी बनाई और वो जाच कर रही है अगर इसमें सौफ्टवेर वगरा में कोई छेड़ चाड़ वही होगी तो वो हमने एक आईटी एक्सपर्ट भी है उसमें वो देखेंगे उसको और जो भी उनकी रिकमेंडेशन्स होगी उसी के आधार पे आयोग आगे करवाई करेगा इतना ही नहीं बहु चर्चित फॉरेस्ट गाड भरती मामले में भी नोकरियों की राह खुल गई है नकल के मुकदमे से मरी कई अभियर्थियों को नौकरी दी जाएगी शासन से मंजूरी मिलने के बाद आयोग ने अभियर्थियों को दस्तावेजों के सत्यापन के लिए बुला लिया है तरसल फॉरेस्ट गाड भरती में ब्लोटूट से नकल करने का मामला सामने आया था जिसमें पुलिस ने 47 उवाओं को आरूपी बनाया था इसमें नौ अभियर्थि ऐसे थे जो शारेरिक परिक्षा के बाद अंतिम मेरिस्ट लिस्ट में पहुँचे थे आरूपों के चलती इन अभियर्थियों के अलावा अन्य को नियुक्ती दे दी गई थी अभी तो हमें यही चीजें सारी शौट आउट करनी है इसके साथ इस सहायक अध्यापक इल्टी, कनिष्ट सहायक, आशुलिपि, पहन्चालक, रमशाला अरुदेशक, मत्से दिरिक्षक, मुख्यारक्षी, दूर संचार इन भरती परायोग को अपनी गठित कमेटी की जाँच रिपोर्ट का इंतजार है ऐसे वे साफ है कि आने वाले वक्त में देव भूमी के युवाओं को नौकरी के नया उसर मिलेगा प्यूरो रिपोर्ट, एबीपी गंगा तो आली में बर्फबारी हो रही है जिससे हर तरफ बर्फ बिची नजर आ रही है नौमबर महिनी में ही सीजन की पहली बर्फबारी हुई है जिससे परेटन कारुबारियों के चहरे खिल उठे है किदालनाथ और बदरिनाथ धाम में होई बर्फबारी तो आपने देख ली अब जरा सैलानियों की सेरगा आली का भी नजरा देख लीजी ये ड्रोन से ली गई तस्वीरे हैं हर्याली की चादर वाली बर्फ की सफेद चादर में लिपती है ऑली और गैरसो बुगयाल में भी इस सीजन की पहली बर्फबारी होई है बर्फबारी के बाद ऑली का नजरा बेहत खुबसूरत लग रहा है हलागि अभी ऑली में हलकी बरखबारी हुई है तो नजारा ऐसा है सोचिए जब जबरदस्त बरखबारी होगी तब आलम कैसा होगा लेकिन नवंबर महीने में हुई बरखबारी प्रेटन कारोबारियों के लिए खुश्यों की सौगात लेकर आई है तब ही तो देखिए इस ठानिये लोग सीजन की पहली बरखबारी का दिल खोल कर स्वागत कर रहे हैं इस ठानिये लोगों को उमीद है कि इस बार भारी बरखबारी होगी जिससे परटकों की संख्या बढ़ेगी ओली में दस नंबर टावर से और कृतिम झील तक हलकी बरखबारी हुई है इस साल वक्त से पहले हुई बरखबारी से आगे अच्छी खासे बरखबारी की उमीद भी जगी है इसलिए दो से आट फरवरी तक होने वाले नेशनल स्कीन चैंपियंशिप और इंतरास्टी स्तर की फेस रेस के सफल आयोजन की उमीदे भी परवान चरहने लगी है ओली में हुई बरखबारी की खबर सेलानियों तक बहुच चुकी है जिसका असर है कि 25 दिसंबर तक के लिए सब ही होटलों की बुकिंग हो चुकी है प्यूरो रिपोर्ट एबीपी गंगा और इसके साथ उत्राखन प्राइम में फिलाल इतना ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं एबीपी गंगा के साथ एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी